समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के निर्देश पर शुक्रवार को समाजवादी पार्टी ने राजधानी लखनऊ समेत प्रदेश के सभी जिला मुख्यालयों पर केंद्र की भाजपा सरकार द्वारा संसद सत्र में 146 सांसदों के अलोकतांत्रिक तरीके से निलंबन और तानाशाही रवैये के खिलाफ धरना दिया। समाजवादी पार्टी ने प्रयागराज केडीएम कार्यालय पर धरना और प्रदर्शन किया। धरना प्रदर्शन में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता, नेता, पदाधिकारी और आमजन शामिल रहे। धरना प्रदर्शन में नेताओं ने बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार और भाजपा सरकार की किसान, नौजवान, गरीब विरोधी नीतियों के खिलाफ आक्रोश जताया।
आज जिस तरह से लगातार वर्तमान सरकार द्वारा लोकतंत्र को खत्म करने का प्रयास किया जा रहा है और सांसदों का निलंबन किया गया, जो लोकतंत्र के लिए काला दिवस के रूप में माना जाएगा। आज उसी के तहत हम लोग समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश जी के निर्देश पर सारे विपक्ष के लोग इकट्ठा होकर के सांसदों की बहाली के लिए धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और ये धरना प्रदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के या विपक्ष के सांसदों का निलंबन वापसी नहीं किया जाता, तब तक ये संघर्ष लगातार जारी रहेगा।
समाजवादी पार्टी के नेताओं, कार्यकर्ताओं और आम जनता ने लखनऊ, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, मऊ, मैनपुरी, कन्नौज, इटावा, फिरोजाबाद, आजमगढ़, शाहजहांपुर, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, कानपुर देहात, कानपुर नगर, अमरोहा, मुरादाबाद, महाराजगंज, सुल्तानपुर, बस्ती, बहराइच, भदोही, प्रयागराज, बदायूं, संत कबीरनगर, देवरिया, बलिया, आजमगढ़, फतेहपुर, बलरामपुर, मथुरा, वृंदावन, वाराणसी, झांसी, सोनभद्र, मिर्जापुर समेत अन्य सभी जिलों में धरना प्रदर्शन कर जिलाधिकारियों के माध्यम से राष्ट्रपति को संबोधित ज्ञापन सौंपा गया। धरने में समाजवादी पार्टी के नेताओं ने कहा कि भाजपा सरकार लोकतंत्र की हत्या करने पर आमादा है, अभिव्यक्ति की आजादी को कुचल रही है। भाजपा आम जनता के संवैधानिक अधिकार खत्म कर तानाशाही कर रही है। समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन के साथ मिलकर भाजपा को उत्तर प्रदेश की सभी 80 सीटों पर हराएगी।